Hello friends, welcome back to VUSport match preview. ये है बांग्लादेश वर्सेस न्यूजीलैंड पहली ओडीआई जो कि होने वाला है 21 सितंबर को दोपहर में डेढ़ बजे से। वर्ल्ड कप आ रहा है, वर्ल्ड कप का त्योहार आ रहा है, ढेर सारे मैचेस होने वाले हैं और इन सभी के रनअप में सब टीम्स अपने ऑलमोस्ट लास्ट बायलैटरल सीरीज खेल रही हैं ताकि जो भी टेस्टिंग करनी हुई, जो भी प्लेयर्स को और मौका देना है वो सब दे लेके फाइनली तैयारी कर लें कि वर्ल्ड कप में कितनी जोर से एंटर करेंगे। इन सारे गेम्स के प्रीव्यूज, इन सारे गेम्स के analysis, stats, numbers, final fantasy teams only on the VUSport app. Checkout करना मत भूलिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है और पिन कमेंट में भी रखी है। अक्सर ये होता है कि आपको देखने होते हैं प्लेयर्स के वेन्यू रिकॉर्ड्स क्या है, प्लेयर्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स क्या है, प्लेयर्स का रीसेंट फॉर्म क्या है, मल्टीपल जगह पे जाना होता है ये सब करने के लिए, बट VUSport की ऐप पे आपको उस मैच के अंदर ही ये सारे डिटेल्स मिल जाएंगे। तो चेकआउट करना मत भूलिएगा अगर अब तक चेकआउट नहीं करा तो। बात करें इस गेम की तो बांग्लादेश हाल ही में एशिया कप में नॉट सो ब्रिलियंट परफॉर्मेंस देकर आ रहा है, बट आखिरी गेम में इंडिया को हराया इन्होंने। मोमेंटम इनके साथ है, बट अनफॉर्चुनेटली जो साइड यहाँ पर खेलने वाली है वो थोड़ी सी अलग है versus the first string Bangladesh team. New Zealand की बात करें तो इंग्लैंड के सामने ओडीआईज में पहली गेम तो जीते, बट फिर लगातार तीन गेम हारे। कोशिश जरूर करी, कुछ पॉजिटिव्स थे, कुछ नेगेटिव्स थे, कुछ इंजरीज भी हुई जैसे टिम साउदी की, जो इनकी टीम के लिए एक बड़ा धक्का है। देखते हैं इस टूर्नामेंट में जो भी टीम उतार रहे हैं उनमें कैसे कोप अप करते हैं, कौन से वो प्लेयर्स हैं, specially players like Will Young जिनके ऊपर सबकी नजरें होंगी जो वर्ल्ड कप में उम्मीद करेंगे कि न्यूजीलैंड के लिए ओपन करें। तो एक्साइटिंग सीरीज होगा, एक्साइटिंग गेम होगा और आपके लिए VUSport लेकर आया है ये एक ऐसा प्रीव्यू जिसमें आपको टीम बनाने में हम हेल्प कर पाए। तो चलते हैं दोस्तों, बात कर लेते हैं दोनों टीम्स की स्क्वाड्स आपके सामने हैं। बांग्लादेश की स्क्वाड अगर आप देखें तो तमीम इकबाल इनके लिए वापसी कर रहे हैं, जो कि एक बेहतरीन न्यूज है फॉर द टीम. ये इनिंग्स ओपन करेंगे और प्रॉबेबल प्लेइंग 11 देखें तो वहां पर Tamim Iqbal should open the innings along with इधर अनमुल हक या इनका साथ निभाएंगे तानजिद हसन। ये हो गए हमारे टॉप टू स्लॉट्स। इनके बाद आते हैं लाइटन दास, फिर आएंगे तावरिद हृदय जिनका फॉर्म एशिया कप में काफी डिसेंट रहा था। सबकी नजरें इन पे और हम उम्मीद करते हैं कि हम सारे जो भी इनसे होप कर रहे हैं परफॉर्मेंसेस की वो ये देकर चलें। इनके बाद आएंगे Mahmudullah followed by Soumya Sarkar, then Mehidy Hasan, Fizz, Nasum Ahmed, Tanzim Hasan आएंगे उसके बाद, एंड देन जो फाइनल स्लॉट है वो या आर हुसैन या फिर खालिद अहमद के पास जा सकता है। बात करें न्यूजीलैंड के प्रॉबेबल प्लेइंग 11 की तो यहां पर भी बहुत खिचड़ी है, बहुत कंफ्यूजन है, कुछ क्लियर नहीं है क्या होगा। हमें पूछें तो स्क्वाड आपके सामने है। एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 अगर हमें डिसाइड करनी हुई तो विल यंग हमारे लिए ओपन करेंगे पक्का। इसके बाद नंबर टू नंबर थ्री वाला स्लॉट है, वहां पर आप देख सकते हो कि या फिन एलन खेलेंगे, चैड बाउस भी आ सकते हैं और डेन क्लीवर।
इन तीन में से दो बैटर्स खेलने चाहिए हमारे हिसाब से। नंबर तीन, नंबर चार, नंबर पांच वाली जो लाइनअप है वहां पर आपको टॉम ब्लंडेल दिख सकते हैं, वहां पर हेनरी निकल्स होंगे और वहां पर एलन बाउस, क्लीवर, इन दोनों में से जो प्लेयर ओपन नहीं कर रहा वो वहां पर नजर आ सकता है। इनके बाद आते हैं दोस्तों फॉक्सक्रॉफ्ट फॉलोड बाय रविंद्रा, फिर होंगे मैकॉन्ची, फिर होंगे Boult, Ferguson and then Sodhi. Boult से दोस्तों हम उम्मीद नहीं कर रहे हैं कि ये तीन गेम्स खेलेंगे, तीन में से शायद एक ही गेम खेलें, जहां पर खेलेंगे वहां पर बोल्ट होंगे। बोल्ट नहीं खेलते हैं तो इनके पास ऑप्शंस भी हैं, जहां पर आपने एडम मिल्न है, मैट हेनरी है, काइल जेमिसन है, तो देखना होगा कि या मैकॉन्ची, बोल्ट, फर्ग्यूसन तीनों खेलेंगे। ये हो सकता है कि बोल्ट ना खेले, उनके यहाँ पे कोई और फास्ट बॉलर खेले। ये भी हो सकता है कि मैकॉन्ची भी ना खेलें और फर्ग्यूसन और बाकी दो फास्ट बॉलर्स भी खेल जाए। तो पहले ही देखते हैं ओडीआई में क्या सेटअप होता है, प्लेबल प्लेइंग इलेवन कैसे अनाउंस होते हैं और फिर आगे की सीरीज में क्या होगा वो हम देखते चलेंगे। अब बात करते हैं दोस्तों वेन्यू की। शेर बांग्ला स्टेडियम ढाका में ये मैच होने वाला है, जहां पर अक्सर डिसेंट अमाउंट ऑफ रन्स बन जाते हैं। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर यहां पर रहा है 258 का। पिछले आप देखोगे यहां पर 18 गेम्स जो हुए हैं, टीम चेस करते हुए 10 बार जीती है, टीम बैटिंग फर्स्ट 7 बार जीती है, एक मैच में नो रिजल्ट रहा है। और यहां पर कैप्टन प्रिफर भी करेंगे कि टीम्स को टॉस जीतकर पहले भेजें बल्लेबाजी करने के लिए, फिर अच्छे खासे स्कोर्स को ये यहां पर चेस कर जाएं। बात करते हैं इस वेन्यू के पेस वर्सेस स्पिन के रिकॉर्ड की, तो मामला क्लियर है कि इतना न्यूट्रल सा विकेट है, कोई भी पर्टिकुलर बॉलिंग टाइप को ज्यादा यहां पर फेवर नहीं मिलता, न्यूट्रल है, इक्वल फेवर रहेगा, बैलेंस्ड पिच रहेगी और आप एक्सपेक्ट करना कि रन्स बनेंगे यहां पर और क्वालिटी बॉलर्स को विकेट्स यहां पर मिलनी चाहिए। चलते हैं दोस्तों, देखते हैं इन प्लेयर्स के ओडीआई रिकॉर्ड्स की ऑफ 2023। शुरुआत करते हैं बांग्लादेश के बैटर्स के साथ। तावरी हृदय 20 इनिंग में बना चुके हैं 812 रन, अनमुल हक 16 इनिंग में 766 रन, तानजिद हसन के नाम है 16 इनिंग में 615 रन, महमदुल्लाह 18 इनिंग में 581 रन एंड सौम्या सरकार बना चुके हैं 14 इनिंग में 394 रन। तमीम इकबाल जो कि इंजरी के बाद वापसी कर रहे हैं, इन्होंने इस साल 12 इनिंग्स खेली है, तीन सौ तिरसठ रन इनके नाम, जिसमें एक फिफ्टी और एक हंड्रेड शामिल हैं। इनके बॉलर्स की बात करें तो तानजिम हसन अब तक ले चुके हैं 26 विकेट 18 इनिंग्स में इस साल। इनके बाद आते हैं मेहदी हसन जो कि 13 इनिंग में 14 विकेट ले चुके हैं। नसूम अहमद के नाम है 11 इनिंग में 13 विकेट, खालिद अहमद के नाम है 8 इनिंग में 11 विकेट, मुस्तफिजुर रहमान 9 इनिंग में 10 विकेट ले चुके हैं और रिशाद हुसैन भी 3 इनिंग में 7 विकेट ले चुके हैं। चलते हैं न्यूजीलैंड के बैटर्स की तरफ और इनके नंबर्स अगर आप देखो तो विल यंग 13 इनिंग में 538 रन है इनके नाम इस साल, 48.91 का एवरेज, चार फिफ्टीज में शामिल हैं, 100 स्कोर नहीं करें बट हम उम्मीद करते हैं कि इस टूर पे वो बड़ा 100 देखने को मिले। रचिन रविंद्रा 9 इनिंग में 344 रन, चैड बाउस के नाम है 8 इनिंग में 262 रन, हेनरी निकल्स जिनका पोटेंशियल काफी बढ़िया है, हम उम्मीद करते हैं कि इस टूर्नामेंट में फिर से हम इनको देखें रन स्कोर करते हुए, 12 इनिंग में 248 रन है इनके नाम।
चलते हैं न्यूजीलैंड के बॉलर्स की तरफ, तो रचिन रविंद्र नौ इनिंग में बारह विकेट ले चुके हैं। बोल्ट जिन्होंने वापसी करी थी इंग्लैंड के सामने, दो इनिंग में आठ विकेट, एक फाइफर था एक थ्री फर था। ब्लेयर टिकनर सात इनिंग में सात विकेट, ईश सोधी आठ इनिंग में सात विकेट और लॉकी फर्गूसन ले चुके हैं आठ इनिंग में छह विकेट इस साल। बात करते हैं दोस्तों इन प्लेयर्स के वेन्यू रिकॉर्ड्स की। शुरुआत करते हैं बांग्लादेश के बैटर्स के साथ, तो यहां पर तमीम इकबाल ने एक सौ दो इनिंग्स खेली हैं, स्कोर करे हैं पैंतीस सौ से ऊपर के रन, छत्तीस पॉइंट वन फाइव का एवरेज है जिसमें छह हंड्रेड और पच्चीस फिफ्टी शामिल हैं। महमदुल्लाह एक सौ तेरह इनिंग खेले हैं, बत्तीस सौ चौरासी रन यहां पर बनाए हैं थर्टी सिक्स पॉइंट जीरो नाइन की एवरेज से। अनमुल हक सिक्सटी फोर इनिंग्स में यहां पर क्लोज टू सेवनटीन हंड्रेड रन हैं ट्वेंटी सिक्स पॉइंट नाइन टू की एवरेज से। बात करें दोस्तों तौरिद हृदय की, तो यहां पर बीस इनिंग खेले हैं, छह सौ तीस रन है इनके नाम, थर्टी सेवन पॉइंट जीरो सिक्स का एवरेज, सेवन फिफ्टीज है, हंड्रेड इनके नाम भी अब तक कोई नहीं हुआ। इनके बॉलर्स की बात करें तो महमदुल्लाह यहाँ पर नाइंटी फाइव इनिंग्स में सेवेंटी फाइव विकेट ले चुके हैं, बट इस गेम में महमदुल्लाह को शायद बॉलिंग करने का मौका भी ना मिले because Bangladesh will already play with two spinners. Mustafizur Rahman की बात करें तो इकतीस इनिंग में इकसठ विकेट है यहाँ पर। नासुम अहमद के नाम है नाइनटीन इनिंग्स में अट्ठाईस विकेट और मेहदी हसन के नाम है अट्ठाईस इनिंग्स में पच्चीस विकेट इस वेन्यू पर। चलते हैं दोस्तों फिर अब बना लेते हैं अपनी फैंटेसी टीम। तैयार हो? शुरुआत करते हैं हम विकेट कीपिंग सेक्शन से। बेस्ट टीम बनाएंगे सबसे पहले और विकेट कीपिंग सेक्शन में हमने बैक करा है लैटिन डास को। ये क्वालिटी बैटर है, आपने देखा होगा एशिया कप में भी इन्होंने जब स्टार्ट करा थोड़ी इंजरी से वापस आए थे, ओपन करने मिला नहीं, नीचे भेज दिया गया थोड़ा सा। क्वालिटी बैटर्स हैं, जिस तरह से शुरुआत करी थी he should have gotten runs but unfortunately he kept throwing his wicket. यहां पर हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि नंबर तीन पर बैटिंग करेंगे and he should get those runs. इनके अलावा आपके ऑप्शन है विकेट कीपिंग सेक्शन में ब्लंडल का, नूरुल हसन का एंड क्लीवर का। अगर आप देखोगे हमारे हिसाब से अगर हमने रैंकिंग भी करनी पड़ी तो next best pick wicket keeping section में होंगे टॉम ब्लंडल, जिनको मजा आता है रन्स करने के लिए। और अगर ये नंबर तीन पर बैटिंग करेंगे जहां पर इन्होंने पहले रन्स भी बनाए हैं, वहां पर once again he can be a lethal option. फिलहाल बेस्ट टीम में नहीं है बिकॉज हमें पता नहीं कि इनका ऑर्डर एग्जैक्टली क्या होगा, तो बेस्ट टीम में ना रखते हुए सिनेरियो वाइज जब टीम बनाएंगे वहां पर इनके बारे में बातचीत करते हैं। आते हैं बैटिंग सेक्शन में। यहां पर हमारी बेस्ट टीम में दो प्लेयर्स पक्का रहेंगे, दोनों यंग प्लेयर्स हैं और दोनों के पास पोटेंशियल काफी ज्यादा है कि वो एक्सप्लोर करें और ढेर सारे रन्स बटोरें। उनमें से एक का नाम भी यंग है, will young and Towhid Hridoy, ये दो ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको हम बैक करके चलेंगे हमारी बेस्ट टीम में। Lot of expectations from both these batters और हम उम्मीद करते हैं, चाहते हैं जेन्युइनली कि ये अच्छा कर जाएं बिकॉज पोटेंशियल है, बस उसको रियलाइज करने की बात है और ढेर सारे रन्स बनाने की बात है। तो ये दो बैटर्स पक्का रहेंगे हमारी बेस्ट टीम में। इनके अलावा जो ऑप्शंस हैं हम एक एक करके डिस्कस करते हैं। तमीम इकबाल एक एक्साइटिंग ऑप्शन है, प्रॉब्लम यही है इंजरी से वापस आ रहे हैं, स्पेशली अगर आप बैक कर रहे हो कि Bangladesh will do well in this particular series, Tamim Iqbal को अपनी टीम में पक्का आप बैक करना। सेकंड ऑप्शन है महमूदुल्लाह, जो कि सेटल हो जाएंगे मिडिल ऑर्डर में, और अगर आप होप कर रहे हो कि न्यूजीलैंड के बॉलर्स तहलका मचाएंगे up front, which means onus रहेगा, रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी प्लेयर्स लाइक महमूदुल्लाह पे कि आप बांग्लादेश के लिए रन्स बनाकर जाएं ताकि टीम के पास कुछ ना कुछ होप हो to do well in this series.
तीसरे हैं हेनरी निकल्स, जो कि एक एक्साइटिंग मस्ट हैव पिक बन जाएंगे। इनफैक्ट बेस टीम में भी आने के बहुत क्लोज थे। वो बस ऐसा है कि शायद आपने अगर निकल्स के यहाँ पे किसी और को प्रेफर करना है तो वो ऑप्शन हमने बाद में के लिए रखा हुआ है, बट निकल्स की जो पोटेंशियल है, वैल्यू है और जितनी उम्मीदें हैं वहां पर he should do well in this series as well. इनके बाद आते हैं अनमोल हक, जो कि हमारी टीम में नहीं रहेंगे, नाम रिकमेंड करेंगे। फिन एलन एक हिट और मिस ऑप्शन है, चले तो लंबा मारेंगे, नहीं चले तो आपके लिए बहुत बड़ा नुकसान भी करा सकते हैं अपनी टीम्स में। चैड बाउस अगेन एक फिफ्टी फिफ्टी कॉल है, नॉट वेरी श्योर कि हम उसको हमारी टीम में रख पाएंगे कि नहीं। और तानजिद हसन टू यंग, देखते हैं कैसा इनका you know warm up होते हैं और कैसे ये how does he take to international cricket and accordingly फिर फ्यूचर में शायद हम इनको कंसिडर कर पाए, बट फिलहाल हमारी बेस टीम में ना कोई भी सिनेरियो वाली टीम में ये रहेंगे। चलते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। यहाँ पर बेस टीम में दो प्लेयर्स पक्का हैं, एक होंगे रचिन रविंद्र और दूसरे होंगे हमारे लिए मेहदी हसन। रचिन रविंद्र इसलिए कह रहे हैं दोस्तों, अगर आप बांग्लादेश के बैटर्स के नंबर्स देखो वर्सेस लेफ्ट आर्म स्पिन, तो वहां पर आपको नजर आएगा कि कुछ ना कुछ स्ट्रगल जरूर है। नंबर्स आपके सामने है स्क्रीन पर। तमीम इकबाल 51 इनिंग्स में 17 बार आउट हुए लेफ्ट आर्म स्पिन पे। लाइटन दास 35 इनिंग्स में 16 बार, महमदुल्लाह 70 इनिंग में 12 बार, ताउरिद हृदय 26 इनिंग में 10 बार और मेहदी हसन 16 इनिंग में 9 बार आउट हुए। अभी हाल ही में जो सीरीज हुई थी वहां पर भी अच्छे खासे कंट्रीब्यूशन करे थे रविंद्र ने, and we will back him to come good in this particular game. इनके बाद जो सेकंड ऑप्शन यहां पर रहेंगे वो होंगे मेहदी हसन। मेहदी हसन अगर दोस्तों देखें न्यूजीलैंड के बैटर्स के नंबर्स वर्सेस ऑफ स्पिनर्स, तो वहां पर आपको नजर आएगा हेनरी निकल्स 35 इनिंग में 7 बार आउट हुए हैं ऑफ स्पिन पे, विल यंग 16 इनिंग में 4 बार, मैकॉन्ची 6 इनिंग में 2 बार, चैड बाउस 6 इनिंग में 2 बार और डेन क्लीवर 7 इनिंग में 2 बार। मेहदी हसन बॉलिंग भी करेंगे, बैटिंग के थ्रू भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं और इसीलिए हम कॉन्फिडेंट है कि हमारी बेस्ट टीम में हम इनको पक्का लेकर जाएंगे। इनके अलावा दोस्तों आपको देखोगे तो आपके ऑप्शन है सौम्या सरकार का, मैकॉन्ची का, फॉक्सक्राफ्ट का। सौम्या सरकार चाहो तो आप ट्राई कर सकते हो, मैकॉन्ची एंड फॉक्सक्राफ्ट दोनों हम श्योर नहीं है हमारी टीम में कोई भी सिनेरियो वाइज एनालिसिस में बैठेंगे, तो फिलहाल इसीलिए हम इन, इन पे ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे हैं, ना हम इनको रेकमेंड भी करेंगे कि आपकी स्मॉल लीग टीम्स तक ट्राई करो। जीएल में ट्राई करना तो पक्का आप ट्राई करते चलना, मल्टीपल कॉम्बिनेशन बनाते चलना ताकि कुछ ना कुछ क्लिक हो गया तो शायद आपका भला हो जाए। चलते हैं बॉलिंग सेक्शन में और हम अज्यूम कर रहे हैं ट्रेंट बोल्ट खेलेंगे। ट्रेंट बोल्ट खेलेंगे पक्का हमारी टीम में रहेंगे, आंख बंद करके इनको लेके चलना है। बांग्लादेश के बैटर्स के नंबर्स अगर आप देखो वर्सेस लेफ्ट आर्म पेस तो आपको नजर आएगा कि स्ट्रगल है। तमीम इकबाल 82 इनिंग्स में 28 बार आउट हुए against left arm pace. Liton Das 31 innings में 13 बार, महमूदुल्लाह 60 इनिंग में 13 बार और सौम्य सरकार भी 27 इनिंग में 7 बार। अनमोल हक जो कि शायद ओपन कर जाए वो 19 इनिंग में 5 बार आउट हुए लेफ्ट आर्म पेस पे। इतना ही नहीं, इनके नंबर्स देखो versus Trent Boult, Tamim Iqbal 9 inning में 3 बार आउट हुए हैं बोल्ट के सामने। बाकी नंबर्स भी आपके सामने हैं। और ट्रेंट बोल्ट ने हाल ही में जैसे इंग्लैंड के बैटर्स को नचाया था, सेम चीज यहां पर हो सकती है। यदि वो स्टार्ट करते हैं पक्का टीम में रहेंगे, इनफैक्ट एक टॉप वाइस कैप्टनसी ऑप्शन भी आपके लिए बन जाएंगे। नेक्स्ट पिक जो हमारी टीम में पक्का रहेंगे वो होंगे ईश सोधी। बांग्लादेश के बैटर्स के नंबर्स आप देखो वर्सेस लेग स्पिन, तो महमूदुल्लाह 67 इनिंग्स में 14 बार लेग स्पिन पे आउट हुए हैं। तमीम इकबाल 38 इनिंग्स में 10 बार, लाइटन दास 17 इनिंग में 4 बार, अनमोल हक 8 इनिंग में 3 बार और सौम्या सरकार 13 इनिंग में 3 बार आउट हुए हैं लेग स्पिन पे। ईश सोधी भी पक्का हमारी टीम में रहेंगे, इनको बैक करके चलेंगे और एक डिफरेंशियल वाइस कैप्टनसी ऑप्शन आप कंसिडर कर सकते हो फिलहाल ईश सोधी को।
चलते हैं अब बाकी प्लेयर्स डिस्कस कर लेते हैं किनके बारे में हम शायद कंसिडरेशन में ला पाए depending on the scenario. Number one पर आते हैं नसूम अहमद। न्यूजीलैंड के बैटर्स के नंबर अगर आप देखो वर्सेस लेफ्ट आर्म स्पिन तो फिन एलन 11 इनिंग में पांच बार आउट हुए लेफ्ट आर्म स्पिन पे। चैड बाउस 10 इनिंग में तीन बार, डेन क्लीवर 9 इनिंग में तीन बार, रचिन रविंद्र 5 इनिंग में तीन बार और विल यंग भी 16 इनिंग में तीन बार लेफ्ट आर्म स्पिन पे आउट हुए। नसूम अहमद का रिकॉर्ड और एशिया कप में भी ठीक ठाक करके गए थे। Once again we'll back him to come good और बैटिंग के थ्रू भी ये कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, ये भूलना मत। इनके बाद आते हैं लेफ्ट आर्म पेसर्स के बारे में और मुस्तफिजुर रहमान को कैसे इग्नोर करें। मुस्तफिजुर रहमान के लिए ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज है टू स्टेक his claim की वर्ल्ड कप स्क्वाड में उनको जगह मिले। आपने देखा होगा कि इनका फॉर्म थोड़ा कहीं ना कहीं ऑफ हो गया था, but now in this series death में बॉलिंग भी करेंगे और इनके पास मौका होगा कि ये अपनी जो वर्थ है वो प्रूव कर पाए। न्यूजीलैंड के बैटर्स के नंबर वर्सेस आप देखो लेफ्ट आर्म पेस तो हेनरी निकल्स 33 इनिंग्स में आठ बार आउट हुए लेफ्ट आर्म पेस पे। एडम मिल्ने 10 इनिंग में पांच बार, ईश सोधी आठ इनिंग में पांच बार, चैड बाउस दस इनिंग में चार बार और फिन एलन भी पंद्रह इनिंग में चार बार लेफ्ट आर्म पेस पे आउट हुए हैं। तो दोस्तों ये थे कुछ नंबर्स इंपॉर्टेंट हमारे लिए। इनके अलावा लॉकी फर्ग्यूसन खेलते हैं तो हम इनको रखेंगे हमारी टीम में when New Zealand is bowling first. बाकी ऑप्शन आप देखो एडम मिल्ने, कैल जेमिसन हमें पता नहीं खेलेंगे नहीं खेलेंगे अलॉन्ग विद ब्लेयर टिकनर। कल 11 आ जाए उसके बाद हम डिसाइड करेंगे किस तरफ हमें जाना है। तानजिद हसैन एक अच्छे एक्साइटिंग ऑप्शन है, पर बॉलिंग फर्स्ट नहीं पिक करेंगे क्योंकि डेथ में नहीं डालते। Bowling second maybe will try और चलते हैं अब सिनेरियो वाइज एनालिसिस और वहां पर देखते हैं कि कौन बनता है हमारी टीम में, किसको मिलता है मौका। पहला सिनेरियो जहां पे न्यूजीलैंड बैटिंग फर्स्ट करिए, न्यूजीलैंड बैटिंग फर्स्ट करिए, हमें चाहिए कि इनके सारे रन हमारे पास बतौर पाए किसी ना किसी तरीके से। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से लाइटन दास, टॉम ब्लंडल दोनों को हमने बैक करा है। बैटिंग सेक्शन में अगर आप आओगे तो Henry Nicholls, Will Young, Towhid Hridoy तीनों को हमने रखा हुआ है। एंड then allrounder से रचिन रविंद्र है, मेहदी हसन है, and then finally bowling section पे बोल्ट, मुस्तफिजुर रहमान एंड ईश सोधी, ये बन जाती है हमारी टेन मेंबर बेस टीम। अभी दोस्तों आपके पास ऑप्शन है जो इलेवेंथ प्लेयर आपने पिक करना है, या आप न्यूजीलैंड का एक्स्ट्रा बॉलर लेके चलो, या आप चाहो तो लेके चल सकते हो नसूम अहमद को। अगर आपको लोड ही करने की न्यूजीलैंड के बैटर्स चाहिए तो वहां पर आपका एक्स्ट्रा ऑप्शन बन जाएगा, इधर in the form of Chad Bowes, Finn Allen, आपको जिसको भी बैक करना है वहां पर आप जा सकते हो। एंड इन केस इस सिनेरियो में आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि बांग्लादेश चेस कर लेगी टोटल, तो फिर तमीम इकबाल को पक्का लेके जाना है, बिकॉज आपकी टीम में लाइटन दास एंड तौहीद हृदय ये दो बैटिंग ऑप्शन है और बाकी टॉप फाइव में से कोई भी नहीं है। तो महमदुल्लाह, तमीम इकबाल, इन दोनों में से किसी को भी बैक कर लेना अगर आपको लगता है कि यहां पर बांग्लादेश चेस कर सकती है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी चॉइस की बात करें इस सिनेरियो में तो ट्रेंट बोल्ट आपके लिए एक अच्छे खासे ऑप्शन है जो हमने डिस्कस करा है। विल यंग भी आप कंसिडर कर सकते हो एंड रचिन रविंद्र, ये तीन ऑप्शन हमारे लिए आइदर सिनेरियो, चाहे न्यूजीलैंड बैटिंग फर्स्ट करे या बैटिंग सेकंड करे, हमारे लिए top captaincy vice captaincy candidates में ये तीन प्लेयर्स आ जाएंगे। अब देखते हैं सेकंड सिनेरियो जहां पर बांग्लादेश पहले बैटिंग करेगी, तो अपन ने विकेट कीपिंग सेक्शन में लाइटन दास रखा है, टॉम ब्लंडल अगर आप चाहो तो रख सकते हो या फिर आप बैटिंग सेक्शन में ऐड कर सकते हो along with Will Young, Towhid Hridoy, you can add Henry Nicholls also there.
बांग्लादेश की तरफ से महमूदुल्लाह, तमीम इकबाल, इन दोनों में से किसी एक को लेना पड़ेगा। महमूदुल्लाह से आप एक्सपेक्ट मत करना कि बॉलिंग की वैल्यू हो, एज अ बैटर प्योर आपने ट्राई करना है because Bangladesh might already play with two spinners. Allrounders में आते हैं तो रचिन रविंद्र, मेहदी हसन दोनों हमारी बेस्ट टीम में है। इनके अलावा ना हम जा रहे हैं सौम्य सरकार की तरफ, ना मैकोंची, ना फॉक्सक्रॉफ्ट। और फाइनली देखें बॉलिंग सेक्शन में तो Trent Boult, Lockie Ferguson, Ish Sodhi and Tanzid Hasan, इन चारों को हम लेकर चलेंगे हमारी टीम में। अगर आपने देखा होगा दोस्तों, आपके पास कुछ ऑप्शन बचता है स्पेशली इलेवेंथ प्लेयर में, जहां पे आप तमीम इकबाल या आप जाओ महमूदुल्लाह की तरफ या आप पिक कर सकते हो, आपको चाहिए तो सौम्य सरकार भी, अगर आपको लगता है कि उनका स्लॉट नंबर फाइव नंबर सिक्स पे है, वहां पर आपको कुछ वैल्यू देकर जाए तो। जैसे हमने कहा दोस्तों, ये हमारी बेस्ट टीम थी, but final team along with all the stats, venue records, head to head record, सब कुछ आपको मिलेगा VUSport app पर। चेकआउट करना मत भूलिएगा अगर अब तक नहीं करा, लिंक डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में भी है। अब आप बोलोगे पिच रिपोर्ट कहाँ मिलेगी, अब आप बोलोगे कि यार टॉस के बेसिस पे क्या चेंजेस करने हैं, इन सभी चीज़ों के लिए दोस्तों आपने VUSport की टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करनी है। अगेन लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर हम आपको टॉस के बाद ये सारे इंसाइट्स देते हैं ताकि आपको अपनी बेस्ट टीम बनाने का मौका मिले। याद रहे VUSport की ऐप पर आपको not just this game पर बाकी जितने भी गेम्स हो रहे हैं, चाहे टी टेन हो, वुमेन्स हो, टेस्ट मैचेस हो, फुटबॉल हो, सारे गेम्स की फाइनल फैंटेसी टीम मिलती है, तो चेकआउट करना मत भूलिएगा। जल्द मिलेंगे नेक्स्ट गेम के फैंटेसी प्रीव्यू के साथ, तब तक के लिए अलविदा।